इस कहानी की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि इस धरती पर सबसे पहले सिर्फ पानी ही था और उसके बाद धरती पर एक देवी आई जिसके पास क्रिएशन का एक हार्ट था, जिसकी मदद से वो देवी हर जगह अलग अलग जीवों को क्रिएट करने लगी। उन्हीं जीवों को जब ये पता चला कि उस देवी के पास क्रिएशन करने का हार्ट है तो वो लोग उनसे वो हार्ट चुराने की सोचने लगे और उसी में से एक मावी नाम का जीव था जो जल, वायु और धरती तीनों जगह पर सर्वाइव कर सकता था। उसने अपनी पावर की मदद से उस क्रिएशन वाले हार्ट को चुरा लिया और वहां से भागने लगा। वो उस हार्ट को पाकर काफी खुश था। उसे लग रहा था कि वो अब अपने मुताबिक क्रिएशन कर सकता है, लेकिन उस देवी के पास वो हार्ट ना होने की वजह से चारों तरफ अंधकार फैलने लगा और उसमें से टेका नामक एक दानव पैदा हुआ जिसने मावी के ऊपर हमला कर दिया। उसके हमले से मावी का दिव्य हथियार और वो क्रिएशन हार्ट दोनों ही समुद्र में गिर गए। ये कहानी टाला नामक एक बूढ़ी औरत छोटे छोटे बच्चों को सुना रही थी। सभी बच्चे इस कहानी को सुनकर डरने लगे, लेकिन उन्हीं में Moana नाम की एक बच्ची ये कहानी सुनकर काफी खुश होती है। वो बूढ़ी औरत उन बच्चों को बताती है कि अंधेरे को खत्म करने के लिए देवी को उसका क्रिएशन हार्ट लौटाना होगा। लेकिन कहानी के दौरान ही वहाँ पर Moana के डैड तुई आ जाते हैं जो कि उस कबीले के सरदार थे और वो बूढ़ी औरत ताला उसकी ग्रैंड मदर थी। Moana को प्यार करने के दौरान तुई से वहाँ के सभी पर्दे खुल जाते हैं, जिसको देखकर वहाँ के सभी बच्चे बहुत डरने लगते हैं। वहीं Moana को जब कोई नहीं देख रहा था तो वो मौका पाकर वहाँ से बाहर समुद्र के किनारे पर आ जाती है, जहाँ उसे एक कछुआ दिखाई देता है जिसे कुछ बर्ड परेशान कर रहे थे। तो Moana उस कछुए को पानी तक पहुंचाने में उसकी मदद करती है और उसके बाद जब Moana समुद्र के पास जाती है तो समुद्र उसके लिए रास्ता बना देता है। Moana वहाँ के सीप को उठाते हुए आगे बढ़ रही थी और खूब मस्ती कर रही थी। समुद्र उस देवी के हार्ट को उसके तक पहुंचाने के लिए वो Moana को चुनता है और उसे वो हार्ट भी दे देता है। समुद्र को जब ये पता चलता है कि Moana के पिता उसे ढूंढ रहे हैं तो वो उसे किनारे तक सेफली पहुंचा देता है। Moana के डैड उसे वहां से ले जाते हुए समझाते हैं कि तुम्हें समुद्र के किनारे से दूर रहना चाहिए। Moana को बहुत ही छोटी उम्र से ही ये समझा दिया गया था कि वो इस कबीले की सरदार की बेटी है और उसे ही आगे चलकर इस कबीले का नया लीडर बनना है और इसीलिए उसे अपनी जिम्मेदारियों को समझना चाहिए। लेकिन Moana समुद्र में जाने की जिद पकड़ी होती है। वो समुद्र के उस पार जाकर ये जानना चाहती थी कि उस पार है क्या। Moana के डैड उसे लेकर एक माउंटेन पर जाते हैं और उसे वहाँ पर रखे पत्थर के बारे में बताते हैं कि इन सारे पत्थरों को हमारे पूर्वजों ने रखा है और तुम्हें भी यहाँ पर अपना एक पत्थर रखना होगा। इन सब का एक ही मतलब था कि अब उसके डैड उसे इस कबीले का नया लीडर बनाने वाले थे, क्योंकि उन्हें लगता था कि Moana अब बड़ी हो चुकी है और अपनी जिम्मेदारियों को समझ सकती है। वहीं वो नोटिस करते हैं कि उनके टापू के सारे नारियल के फल धीरे धीरे खराब हो रहे थे और उनको अब समुद्र के किनारे से मछलियां भी नहीं मिल रही थी। सभी लोगों को ये पता था कि ये सब उस देवी के हार्ट के सही जगह पर ना होने की वजह से हो रहा है। Moana ये सब देखने के बाद उनसे कहती है कि आप सभी लोग समुद्र के बीच में क्यों नहीं जाते, तो इस पर उसके पिता गुस्सा हो जाते हैं और उससे कहते हैं कि हम किनारे के अलावा और कहीं नहीं जा सकते, ये हमारे नियम के खिलाफ है। Moana इस बात से काफी दुखी हो जाती है और समुद्र किनारे जाकर अकेले बैठ जाती है। तो उसके पास उसकी मॉम आती है और उसे बताती है कि तुम्हारे पिता भी पहले नाविक थे जो एक बार अपने भाई के साथ बीच समुद्र में गए, लेकिन वहाँ की बड़ी बड़ी लहरों में उन्होंने अपने भाई को खो दिया और तभी से वो किसी को भी वहाँ जाने की इजाजत नहीं देते। अपनी मॉम की ये बात सुनकर Moana समुद्र में जाने की बात सोचना छोड़ देती है और उस माउंटेन पर जाकर वो अपना पत्थर रखने ही वाली थी कि उसे लगता है कि एक बार तो बीच समुद्र में जाना चाहिए और वो अपना बोट लेकर समुद्र के बीच में जाने के लिए निकल पड़ती है। उसे अभी ठीक से बोट चलाना भी नहीं आता था, लेकिन जब वो बोट को लेकर कुछ आगे बढ़ती है तो उसे सब कुछ आसान लगने लगा था। लेकिन जब वो बीच समुद्र में जाती है तो वहाँ पर बड़ी बड़ी लहरें उठने लगती है, जिसकी वजह से वो अपने बोट से नीचे पानी में गिर जाती है। लेकिन किसी तरह वो अपने आप को पानी से बाहर निकालती है और उसे यह एहसास होता है कि उसके पिता सही कह रहे थे। वहीं Moana को पानी से बाहर निकलते हुए उसकी ग्रैंड मदर ताला देख लेती है और वो उसे उसकी असलियत बताने के लिए उसे एक गुफा के पास ले जाती है और वो Moana से कहती है कि इस गुफा के अंदर जाकर वहाँ पर रखे ड्रम को बजाना। वो उस गुफा में जाकर जैसे ही ड्रम को बजाती है वहाँ पर अपने ही आप आग जल जाती है, जिसकी रोशनी में वहाँ पर Moana को बहुत सारे शिप दिखाई देते हैं और वहाँ पर उसे पता चलता है कि उसके पिता पहले नाविक हुआ करते थे, जो समुद्र में अपने बड़े बड़े जहाजों के साथ दूर दूर तक सफर करते थे। लेकिन जब से अंधकार फैलने लगी तो उन्होंने अपने सारे शिप्स को उस गुफा में छुपा दिया। बाहर आकर वो अपनी दादी से कहती है कि वो एक नाविक की बेटी है और इसीलिए समुद्र में जाना उसकी चाहत है। वहीं पर Moana की दादी उसे बताती है कि ये अंधकार उस देवी के हार्ट के उसके जगह पर ना होने की वजह से है और समुद्र ने उस हार्ट को उसकी जगह पर पहुंचाने के लिए तुम्हें चुना है और इसीलिए तुम्हें मावी को ढूंढना होगा और उसके साथ जाकर तुम्हें उस हार्ट को उसके असली जगह पर रखना होगा। वहीं हम देखते हैं कि समुद्र भी आकर ताला की बातों में हामी भरता है। ये देखकर Moana काफी खुश होती है और भागती हुई अपने पिता के पास जाती है और उनसे कहती है कि हम लोग तो नाविक थे, नाव चलाया करते थे, तो फिर हमने अपने काम को क्यों छोड़ दिया? हमें बस मावी को ढूंढकर उस देवी के हार्ट को लौटाना है और उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये बात सुनकर Moana के डैड उस पर काफी गुस्सा होते हैं और उससे कहते हैं कि तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगी और ये कहते हुए उसके हाथ से वो हार्ट लेकर दूर फेंक देते हैं। वहीं Moana को जब ये पता चलता है कि उसकी दादी की तबीयत बहुत खराब है तो वो उनसे मिलने जाती है, जहाँ पर उसकी दादी उससे कहती है कि तुम्हें मावी को ढूंढकर उस देवी के हार्ट को लौटाना होगा। ये बात सुनकर Moana वहाँ से फौरन निकल पड़ती है। उसकी मॉम ये बात जानते हुए भी वो उसे जाने से नहीं रोकती, बल्कि वो उसे वहाँ से जाने में उसकी मदद करती है। वो जब अपने सफर पर निकल जाती है तो उसे पता चलता है कि उसका चिकन फ्रेंड भी उसके साथ ही आ चुका है। Moana को उसकी दादी ने बताया था कि रात में तुम्हें एक हुक दिखाई देगा जिसका तुम्हें पीछा करना है। रात में लहरें काफी बड़ी हो चुकी थी, जिसकी वजह से Moana अपने बोट के साथ ही पानी में गिर जाती है और वो डूबते हुए अपने आप को बचाने के लिए समुद्र से मदद भी मांगती है। और इसके बाद जब Moana की आंख खुलती है तो वो खुद को एक आइलैंड के किनारे पाती है और वहीं पर उसे मावी भी मिल जाता है, जो Moana को अपने अचीवमेंट के बारे में बताता है और इसके बाद वो उसे एक चट्टान के अंदर कैद कर देता है और उसकी बोट लेकर वहां से निकल जाता है। लेकिन Moana किसी तरह उस कैद से बाहर आती है और समुद्र में कूद जाती है और समुद्र Moana को मावी के बोट पर ले आता है। मावी उसे बार बार बोट से नीचे पानी में फेंक दे रहा था, लेकिन समुद्र भी बार बार Moana को वापस बोट पर रख दे रहा था और इसीलिए मावी को ना चाहते हुए भी Moana को अपने साथ रखना पड़ता है। वहां पर Moana मावी से कहती है कि तुम्हें मेरे साथ चलना होगा और उस देवी को उसका हार्ट लौटाना होगा और Moana के हाथ में उस हार्ट को देखकर मावी डरने लगता है और तभी उनकी जहाज पर कोकोनट वॉरियर उस हार्ट को लेने के लिए हमला कर देते हैं। तो ये देखकर वो चिकन उस हार्ट को निगल लेता है, जिसके कारण वो कोकोनट उसे उठाकर अपने साथ ले जाते हैं। Moana ये सब देखकर मावी से मदद मांगती है, लेकिन मावी कहता है कि ठीक ही हुआ जो मुसीबत यहाँ से चली गई। उसके मदद ना करने पर Moana अकेले ही उस चिकन को बचाने के लिए चली जाती है और किसी तरह उसे बचाकर वापस भी ले आती है। लेकिन तभी वो देखते हैं कि कोकोनट वॉरियर ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया है। तो इसके बाद मावी उस बोट को सही सलामत वहाँ से बाहर निकाल लाता है। रास्ते में Moana मावी से उसके टैटू के बारे में पूछती है कि ये कैसे बनी, तो मावी उसे बताता है कि ये टैटू अपने आप ही बन जाते हैं और ये मेरे बीते हुए दिनों के बारे में बताते हैं। वहीं Moana मावी से बोट चलाना सिखाने को कहती है, तो मावी उससे कहता है कि ऐसे ही कोई भी बोट चलाना नहीं सीख सकता, और ये कहते हुए वो उसे पानी में गिरा देता है। लेकिन समुद्र एक बार फिर से Moana को बोट पर ला देता है। तो मावी ना चाहते हुए भी Moana को बोट चलाना सिखाना पड़ता है। रास्ते में मावी Moana से कहता है कि जब तक मेरा हथियार मेरे पास नहीं है वो उस देवी के पास नहीं जा सकते, क्योंकि वहाँ जाने पर काफी खतरों का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए वो दोनों सबसे पहले मावी के हथियार को लाने के लिए जाते हैं। उनके रास्ते में एक माउंटेन पड़ता है जहाँ पर मावी Moana को आने से रोकता है और वो बताता है कि इसके अंदर एक टमाटोवा नामक मॉन्स्टर है जो तुम्हें जिंदा ही निकल जाएगा। लेकिन Moana उसकी बातों को नजरअंदाज करके वो भी उसके पीछे चली आती है और इसके बाद वो दोनों उस माउंटेन से जंप लगाकर समुद्र के नीचे चले आते हैं, जहाँ पर वो मॉन्स्टर टमाटोवा रहता था। उसका ध्यान भटकाने के लिए मावी Moana को आगे भेजता है, लेकिन टमाटोवा Moana को पकड़कर उससे बातें करने लगता है और मावी मौका पाकर टमाटोवा से अपना हथियार ले लेता है। लेकिन बहुत जल्दी टमाटोवा को उसके बारे में भी पता चल जाता है और वो मावी पर हमला कर देता है। ये देखकर Moana उसका ध्यान भटकाने के लिए एक चमकीले पत्थर को उस देवी का हार्ट बताती है, जिसको लेने के लिए टमाटोवा आगे आता है। तो Moana मावी और उसके हथियार को लेकर वहां से भाग निकलती है। बाहर आने पर मावी Moana को बताता है कि अपने हथियार से काफी दूर होने की वजह से वो इससे कंट्रोल करना भूल गया। वो Moana को आगे के रास्ते के बारे में बताता है कि वो कैसे आगे बढ़ सकते हैं। वहीं Moana जब मावी के बारे में पूछती है तो मावी उसे बताता है कि वो भी इंसानों के बीच ही पैदा हुआ, लेकिन जब इंसानों ने उसे ठुकरा दिया तो गॉड ने उसे अपना लिया और गॉड ने उसे जल, वायु और धरती पर सर्वाइव करने की शक्तियां दी। उसी ने इंसानों को आग जलाना, खाना बनाना और खेती करना सिखाया और वो इंसानों की भलाई के लिए और भी बहुत सारी चीजों के क्रिएशन करना चाहता था और इसीलिए उसने उस देवी का हार्ट चुराया। लेकिन आज वही इंसान उसे बुरा समझ रहे हैं। इस पर Moana उससे कहती है कि तुम एक अच्छे इंसान हो और जब हम उस देवी का हार्ट उसे लौटा देंगे तो सब लोग तुम्हें वापस से अच्छा समझने लगेंगे। अगली सुबह मावी अपना हथियार लेकर प्रैक्टिस करने लगता है और काफी कोशिश करने के बाद मावी अपनी शक्तियों को कंट्रोल करना वापस से सीख गया था। दोनों अब उस आइलैंड के पास पहुंच चुके थे जहां वो देवी रहती थी, लेकिन इससे पहले कि ये दोनों उस आइलैंड तक पहुंचते इनके सामने टेका आ जाता है और वो उन्हें रोकने के लिए उनके ऊपर हमला कर देता है। मावी Moana और खुद को बचाने के लिए अपना हथियार आगे करता है, जिससे उसका वो दिव्य हथियार आधा जल जाता है। इस बात से मावी काफी दुखी होता है और वो Moana से कहता है कि मैं नहीं चाहता कि मेरा ये हथियार वापस से पूरा टूट जाए और इसीलिए वो यहाँ से जा रहा है और इसके आगे की लड़ाई उसे खुद ही लड़नी होगी। ये कहते हुए मावी ईगल बनकर वहाँ से चला जाता है। उसके चले जाने के बाद Moana बहुत निराश होकर समुद्र को हार्ट देते हुए कहती है कि अब मैं आपका काम नहीं कर सकती, आप किसी और को चुन लो। समुद्र उस हार्ट को अपने साथ लेकर चला जाता है और इसके बाद Moana काफी दुखी होकर वहीं रोने लगती है। लेकिन तभी वहां पर उसकी दादी की उसे आत्मा दिखाई देती है, जो उससे कहती है कि तुम्हें इस तरह हिम्मत नहीं आनी चाहिए, क्योंकि समुद्र ने तुम्हें चुना है तो जरूर तुम्हें कोई ना कोई बात होगी और ये काम तुम्हारे सिवा कोई और नहीं कर सकता। अपनी दादी की बात सुनकर Moana को अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होता है, जिसके बाद वो समुद्र से उस हार्ट को वापस लेकर अकेले ही टेका से लड़ने के लिए चल देती है। Moana को वहाँ पर पता चलता है कि टेका पानी में नहीं आ सकता, इसीलिए वो पानी में से होते हुए आइलैंड को पार करने की कोशिश करती है, लेकिन टेका ऐसा होने नहीं देता और उसके हमले से Moana की बोट पलट जाती है। इसके बाद टेका जैसे ही Moana पर वार करता है वहाँ पर मावी आ जाता है। साथ ही मावी कई तरीके से टेका को मारने की कोशिश कर रहा था, लेकिन टेका खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। इधर Moana उस देवी का हार्ट लेकर सामने वाले आइलैंड पर पहुंच जाती है और उस हार्ट को उसकी जगह पर रखने के लिए वो उस देवी को ढूंढने लगती है, लेकिन उसे वहाँ पर कोई नहीं मिलता। और जब Moana टेका को देखती है तो वो समझ जाती है कि ये कोई और नहीं बल्कि वही देवी है जिसके पास उसका हार्ट ना होने की वजह से अब वो एक ईविल में बदल चुकी है। और इसके बाद Moana समुद्र से टेका के लिए रास्ता बनाने को कहती है और वो टेका के सामने जाकर अपने सर को उसके सर से लगाकर कहती है कि मैं आपका दर्द समझ सकती हूँ। और ये कहते हुए Moana उसके हार्ट को उसकी जगह पर लगा देती है, जिसके बाद वहाँ से सारा अंधकार खत्म हो जाता है और उस पूरे आइलैंड पर हरियाली छा जाती है। इसके बाद वो देवी मावी और Moana को समुद्र से बाहर लाती है, जहाँ पर मावी उस देवी से माफी मांगता है और इसके बदले में वो देवी उसका दिव्य हथियार वापस कर देती है। वहीं इन्हें घर जाने के लिए वो देवी एक नाव देती है और इसके बाद वो अपने असली शेप में आ जाती है। Moana मावी से गले मिलकर कहती है कि मुझे आपसे अच्छा इंसान कभी नहीं मिला। और इसके बाद मावी अपना हथियार लेकर वहाँ से चला जाता है और Moana भी अपना बोट लेकर वापस अपने आइलैंड पर आ जाती है। उसके कबीले के सभी लोग उसे देखकर काफी खुश होते हैं और इसके बाद वो दोबारा से अपनी जहाजों को समुद्र में उतार देते हैं। Moana अब एक अच्छी लीडर की तरह अपने लोगों को समुद्र में बोट चलाना सिखाती है और खुशी खुशी अपनी जिंदगी बिताने लगती है। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो please do like and share this video and please subscribe to my channel and press that bell icon.